नमस्ते दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही चटपटी और मज़ेदार सी रेसिपी लेकर आई हूँ। आलू और शिमला मिर्च से बनने वाली ये रेसिपी बनने में बेहद आसान है। इसे आप एज अ स्टार्टर सर्व कर सकते हैं, मेन कोर्स या एज अ साइड डिश आप सर्व करें। बच्चे हों या बड़े, सभी को ये बहुत पसंद आएगी और टेस्ट की गारंटी तो मेरी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
इसके लिए एक कढ़ाई में हम सिर्फ दो छोटे चम्मच तेल गरम करेंगे। ऑयल गरम होते ही इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच सरसों के दाने और एक चुटकी हींग। इनको अच्छे से हम चटकने देंगे। अब मैं इसमें डाल दूंगी तीन से चार मैंने उबले हुए आलू लिए हैं, जिन्हें छील करके मैश कर लिया है। अच्छे से इन आलू को पहले हम जो तड़का है उसके साथ मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें डाल दूंगी स्वाद के अनुसार नमक और हमारे मसाले। मसाले एकदम बेसिक हमने यूज़ करने हैं। लाल मिर्च पाउडर है, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर। बस बेसिक मसाले मैं डालूंगी, कुछ हमें ओवर पावर इसे नहीं करना है। थोड़ा सा मैंने आमचूर डाल दिया है, आप आमचूर की जगह चाट मसाला भी डाल सकते हैं। अच्छे से सारे मसालों को आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें एक ख़ास मसाला डालूंगी जो कि है सौंफ। ये सौंफ इसमें स्किप मत कीजिएगा, इस सौंफ की वजह से बहुत ही बेहतरीन टेस्ट आता है। दो से तीन हरी मिर्चें हैं, आप अपने स्वाद के अनुसार डालें, साथ ही थोड़ा सा धनिया पत्ता, लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। अच्छे से इसको कर लेंगे मिक्स। इस मसाले को हमें बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, बस सिर्फ दो से तीन मिनट लगेगा इस मसाले को आपको बनाने में। मसाला हमारा रेडी है। गैस बंद करके इसे एक प्लेट में निकाल के बिल्कुल ठंडा कर लेते हैं। यहाँ मैंने तीन शिमला मिर्च ली हैं। यहाँ मेरे पास आज छोटी वाली शिमला मिर्च थी, अगर आपके पास बड़ी शिमला मिर्च हो तो आप उनका इस्तेमाल कीजिएगा। लंबी शिमला मिर्च होगी तो उसे इस तरीके से आप तीन लेयर में कट कर सकते हैं, यानी इस तरीके से तीन इसकी रिंग्स निकाल सकते हैं। बट हमारे पास जो छोटी शिमला मिर्च है, मैं इस तरीके से इन्हें दो पार्ट्स में ही कट कर रही हूँ। अब इस शिमला मिर्च को हमें बिल्कुल अच्छे से अंदर से खाली कर लेना है। तो ये देखिए, जो भी इसका ये गूदे वाला पार्ट है ना, इसको हम इस तरीके से हटा लेंगे। तो वैसे ये जो रेसिपी है ये रिंग वाली शिमला मिर्च में बहुत अच्छी लगती है जब नीचे ऊपर से अच्छे से सिक जाती है। बट अगर आपके पास नहीं हो तो आप इस तरीके से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये जो इसका आई वाला हिस्सा होता है ना, ऊपर का टॉप वाला हिस्सा, उसको भी हम इस तरीके से निकाल लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से आप वीडियो में देख रहे हैं, इसको मैंने ना पूरा अंदर से खाली कर लिया है। इसी तरीके से हम अपनी बाकी की जो सारी शिमला मिर्च है वो भी रेडी कर लेते हैं। ये देखिए, मैंने सारी जो शिमला मिर्च है वो कट करके रेडी कर ली है। देखिए, इस तरीके से नीचे और ऊपर का थोड़ा थोड़ा पार्ट हमने हटा दिया है। इस तरीके से हमने जो सारी रिंग्स हैं वो बना करके रेडी कर ली हैं। तो चलिए, शिमला मिर्च भी हमारी रेडी है, हमारा जो मसाला है वो भी अच्छे से यहाँ पे ठंडा हो चुका है। अभी एक शिमला मिर्च की रिंग हम ले लेंगे और जैसा मैं वीडियो में दिखा रही हूँ इस तरीके से आप हथेली पे इसे रखें और ये जो मसाला है इसमें दबा दबा कर जितना मसाला आ सकता है अच्छे से हमें फिल कर लेना है। नीचे की तरफ से भी प्रेशर देंगे, ऊपर से भी प्रेशर देंगे और ये देखिए इस तरीके से इसे हमें रेडी कर लेना है। आप चाहें तो इस आलू के मसाले में चीज़ भी ऐड कर सकते हैं, मैंने इसे यहाँ प्लेन ही रखा है। ये देखिए शिमला मिर्च हमारी रेडी है। इसी तरीके से हम अपनी बाकी की जो सारी शिमला मिर्च है वो भी इस तरीके से स्टफ़ करके रेडी कर लेते हैं।
स्टफ़ शिमला मिर्च काफ़ी तरीके से बनाई जाती है, आप इस तरीके से बना के खाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो बस शिमला मिर्च हमारी रेडी है सारी। उसी कढ़ाई में सिर्फ एक चम्मच हमने ऑयल और डाल दिया है। ऑयल को पूरी कढ़ाई में अच्छे से हम फैला देंगे। इसे बनाने के लिए आप फ्लैट सरफेस का तवा या इस फ्लैट सरफेस की कढ़ाई का ही इस्तेमाल करें। अब ये शिमला मिर्च हम इसमें रखते जाएंगे। गैस की फ्लेम हमने यहाँ पे एकदम लो रखी हुई है, तो लो टू मीडियम फ्लेम रखते हुए इसे हमें जो शिमला मिर्च है इसे हमें पका लेना है, यानी अच्छे से सेक लेना है। तो मैं इसे ढक दूंगी। ढक कर करीब एक से डेढ़ मिनट एक तरफ से हम सिकने देंगे। ये देखिए करीब एक मिनट हो चुका है। एक शिमला मिर्च को हम इस तरीके से पलट कर चेक कर लेते हैं। वैसे तो ये ऑलरेडी कुक होती हैं और बहुत जल्दी ये सिक जाती हैं, तो इस तरीके से आप चेक कर लें। तो देखिए अच्छे से ये सिक चुकी है। तो सारी शिमला मिर्च हम पलट लेते हैं और दूसरी तरफ से भी इसे वापस से एक से डेढ़ मिनट के लिए ढककर मैं कुक करूँगी। आप चाहें तो ऐसे खुले में भी इसको सेक सकते हैं। ये देखिए हमारी सारी शिमला मिर्च रेडी हो चुकी है। देखिए कितना ब्यूटीफुल इसका कलर आया है। एक बार दूसरी तरफ से भी पलट कर हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए बढ़िया से ये कुक हो चुकी हैं और ये देखिए कितना शानदार इस पे कलर आया है। अब आप चाहें तो इसे एज it is सर्व कर लें। मैंने इसे थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाया है। मैं इसके ऊपर प्रोसेस चीज़ का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल है, लेकिन बच्चों को अगर जब इस तरीके से देते हैं ना, जिस चीज़ में चीज़ डाल देंगे बच्चे उसे बहुत शौक से खाते हैं। तो बस इसको ढक देंगे सिर्फ आधे से एक मिनट के लिए, जब तक चीज़ हमारी अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। तो देखिए चीज़ बढ़िया से मेल्ट हो चुकी है। चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारी झटपट बनने वाली स्टफ्ड शिमला मिर्च बन करके रेडी है। देखिए दिखने में कितनी टेस्टी लग रही है एंड ट्रस्ट मी टेस्ट भी इसका बहुत ही अमेजिंग। आप इसे एज अ स्टार्टर सर्व कर सकते हैं, दाल चावल या किसी भी खाने के साथ as a side dish serve कर सकते हैं। बहुत ही झटपट बन जाती है। मेहमान आ रहे हों या घर में ही कुछ खाना हो, बच्चे हों या बड़े, सभी इसको बहुत ही खुशी से खाते हैं। तो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I am sure आपको ये बहुत पसंद आएगी। और अगर आप ट्राई करें तो आपका फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही।